मां तुमने अभी तक लालटेन नहीं जलाई चाम हो गई है अंदेरा चाया हुआ है तुम बोलती क्यों नहीं मां क्या हो मां तुम चुपचाप क्यों हो तुम्हारी तबियत तो ठीक है न मां पेटा ठाकुर सहाब ने हमारी बर्बादी का इंतिजाम कर दिया है बर्बादी का इंतिजाम ठाकुर ने हाँ बेटा मैं ठीक कह रही हूँ तुम्हारे पिदाजे शहर जाते वक्त उनसे 200 रुपे ब्याज पर लेकर गए थे उन 200 रुपे का ब्याज फिर ब्याज पर ब्याज बढ़ते बढ़ते वो रकम 25 हजार हो गए इतने रुपे माँ हाँ बेटा अब उसके बदले हमारा खेत और घर हासिल करना चाहते हैं ओ माँ तो एक बार फिर मेरे बापू का नाम समस्य बनकर आ खड़ा हुगा वो भी इस तरह कि हम लोग सड़क पर आ जाएंगे मा तुम्हें याद है ना बचपन में जब इसकूल में दाकला लेने गए थे तो मास्टर जीने बापू का नाम पूछा था और गाशनकार बनवाने गए थे तब बापू का नाम बीच में आया था और मां वो चुनाव वाले आये थे तब बापू के नाम की जरूरत पड़ी थी और आज फिर एक बार ये नाम समस्य बन कर खड़ा हो गया लगता है मां ये मरते दम तक साथ नहीं चोड़ेगा हमारा पेटा मैं उठसे जुड़ी हूँ तुम्हारा जनम उठसे जुड़ा है ये रिष्टा तो आखरी सांस तक जुड़ा रहेगा यानि कि उनसे जुड़ी सारी जिम्मदारी को हमें नहीं पादेगा है वह बेटा यही हमारा नसीब है हमें सारी मुस्क्लों से जूजना है जब क कुछ बचेगा नहीं मा तो जूजेंगे कैसे बेटा हमें हिमत नहीं हारनी है तो हम क्या कर लेंगे मा जब तक सांस है तब तक आस है इसलिए मैंने कल पंचायद बुलाई है जो भी फैसला होगा वो गावालों के सामने होगा